यूपी विधानसबद चुनाव से पहले सियासी पाला बदल कर दूसरी पार्टियों में दोड लगाने वाले के बड़े नेता चुनाव हार गए हैं हलाकि के दल बदलों को नई पार्टि की हवा रास आई है उन्होंने दूसरे चुनाव चिन पर भी अपनी पारंपरिक सीट बचा ली है यहां हम यूपी के कुछ ऐसे ही नेताओ की फहरिस्त लेकर आए हैं जुन्होंने चुनाव से ठीक पहले दल बदला था चुनाव से पहले बीजेपी छोड़कर समाजवादी पार्टी में शामिल हुए स्वामी प्रसाद मौरे फाजिल नगर विदान सबसीर से हार गए हैं दल बदल के बाद उन्होंने कहा था कि वो जिसे छोड़ देते हैं उसका कुछ अता पता नहीं रहता लेकिन वीजेपी के सुरेंद्र कुछवाहा ने उन्हें 26,000 से जादा वोटों से हराया है स्वामी प्रसाद मौरे 2017 में बीजेपी छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए थे धर्म सिंग सैनी भी चुनाव से ठीक पहले मंतरी पद और भाजपा का साथ छोड़कर सपा में शामिल हुए थे वहसारन कुजिले की नकुड विधान सबसीर से चुनाव हार गए है कांटे की टकर में भाजपा के मुकेश चौधरी ने उन्हें शिकस्त दी है धर्म सिंग सैनी 2002 से लगता चार बार विधायक रहे हैं 2002, 2007, 2012 में बसपा के टिकर पर विधान सबहा में पहुँचे थे जबकि 2017 में बीजेपी की टिकर पर नकुड सीर्ट से जीत कर विधायक बने थे योगी सरकार में मंत्री रहे दारा सिंग चोहान भी पाला बदल कर साइकल पर सवार हुए थे लेकिन दूसरे दल बदलों के मुकाबले उनकी किस्मत अच्छी रही मौजिले की घोसे विधान सबहा पर उन्होंने जीत दर्श की है उन्होंने बीजेपी के विजे राजभर को शिकस्त दी है 2017 में दारा सिंग चोहान ने बीजेपी के टिकट पर मौजिले की घोसे विधान सबहा से चुनाव जीता था करीब चार दशकों से बहुजन समाज पार्टी से जुड़े रहे राम अचल राजभर ने इस बार समाजवादी पार्टी के टिकट पर अकबरपूर सीर से चुनाव लड़ा और जीत हासल की राजभर बेस्पे सुप्रिमो मायावाती के करीबी नेताओं में रहे हैं लिकिन बाद में दोनों में अन्बन हो गई मायवती ने उन्हें पार्टी विरोधी गती वीदियो के चलते बसपास निशकाशित कर दिया 2022 के चुनाव से पहले राम अचल ने समाजवादी पार्टी का दामन थाम लिया कटेरी सीट पर एक बार फिर से लाल जी वर्मा का कबजा लेकिन इस बार साइकल पर सवार होकर जीत दर्ज की साड़े साथ हजार वोटों से जीता रण लाल जी वर्मा बसपासर कार में मंतरी के अलावा पार्टी में भी एहम पदों पर निर्णायक भूमिका में थे लेकिन जिला पंचाय चुनाव के दौरान लाल जी वर्मा को पार्टी विरोधी गती विदियो के आरोप में बसपासे बाहर का रास्ता दिखा दिया गया था अधीती सिंग ने राय बरेली सदसीट पर बीजेपी का जंडा लहरा दिया है नमबर 2021 में अधीती ने बीजेपी का दामन थामा था बीते कुछ साल से अधीती सिंग की कॉंग्रेस से अन्बन की खबरे सामने आ रही थी पिता अखिलेश सिंग के गुजरने के बाद अधीती खुल कर कॉंग्रेस का विरोध करने लगी थी आखिरकार उन्होंने पाला बदला और मौजूदा चुनाव में बीजेपी के टिकट पर लड़ रही थी 2017 में उन्होंने इसी सीच से कॉंग्रेस के टिकट पर जीत दर्श की थी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन प्रेस कर दें